Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप सब लोग? थ्री थ्री पोर्टल आज ओपन हुआ है। तीन दिन के लिए ये पोर्टल ओपन हुआ है और उन लोगों के लिए ये पोर्टल बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि एक स्पिरिचुअल कनेक्शन में है अपने पार्टनर के साथ, आ, बहुत हायर सोलमेट कनेक्शन में है या फिर आ, मैं बोलूँगी कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है, DIVIneconnection में है और आपका दिल जानता है, एक्चुअली आपका दिल जानता है कि आपका ये जो कनेक्शन है ये ऊपर वाले ने आपको उस पर्सन से मिलाया है, एक DIVIneConnection है, तो फीलिंग आ जाती है। तो जिसको आ, ये वीडियो जिसके पास जाता है, यूनिवर्स जिनको फील करेंगे कि हाँ उन लोगों का एक DIVIneConnection है, उस, आ, उस तक इस वीडियो को वो ज़रूर पहुंचा देंगे। तो मैं रीडिंग कर रही हूँ, आज मैं रीडिंग करूँगी और अब तक का सफ़र आपका बताने वाली हूँ। मतलब जब आप मिले अपने पर्सन से तो क्या हुआ और आज तक क्या हो रहा है, अभी तक क्या हो रहा है, उसके बाद फ्यूचर भी देख लेंगे कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, राइट। तो मैं देख लेती हूँ कि अभी आ, किस तरीके का relationship रहा, अभी तक का aapke relationship का सफ़र मैं देखने वाली हूँ, ठीक है। तो सबके लिए रीडिंग रेजोनेट हो ज़रूरी नहीं है, जिन लोगों के लिए रीडिंग रेजोनेट होती है आ, उन लोगों के लिए फ्यूचर भी रेजोनेट होगा और जिनके लिए रीडिंग रेजोनेट ना हो, जहाँ पर आपको लगे कि इसके आगे का सफ़र मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए रीडिंग रेजोनेट नहीं कर रही है, आप स्किप कर सकते हो इस वीडियो को। और आ, क्योंकि कलेक्टिव रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं है कि सबके लिए सच हो जाए, लेकिन क्या होता है कि डिवाइन जब मिलाता है ना आपको किसी रीडिंग से और कनेक्ट करता है आपको किसी रीडिंग के साथ, किसी टैरो रीडर के साथ, और फीलिंग आ जाती है कि ये जो रीडिंग है ना ये मेरे लिए है, तो आपकी फीलिंग बहुत कुछ <laughs> आपको मैनिफेस्ट करके दे देती है। तो देख लेते हैं क्या है आपके लिए, आपके रिश्ते की कहानी थोड़ा सा मैं बताने वाली हूँ आपको, ठीक है। कुछ कार्ड्स मैं निकाल रही हूँ और अपने मन में कुछ सवाल दोहरा रही हूँ और उस हिसाब से मैं आपको रीड करूँगी कार्ड्स को। हम्म हम्म ओ वाओ, देखो बहुत ही कनेक्टेड कार्ड्स आए हैं। अगर मैं पास्ट की एनर्जीज की बात करूँ ना तो मैं कार्ड सारे नहीं दिखाऊंगी, अभी क्या है मैं रीडिंग पर ज़्यादा फोकस करूँगी, ठीक है। देखो मैं आपको बताती हूँ कि जब आप इनसे मिले तो आप इनसे कब मिले, कैसे मिले, क्या हुआ था, क्या सिचुएशन में थे आप। आप ऐसे सिचुएशन में थे जब आपका एक ब्रेकअप हुआ था। मोस्टली लोगों का लोगों का या तो ब्रेकअप हुआ है, मूव ऑन किया था उन्होंने किसी पर्सन के साथ, किसी रिश्ते के साथ, या या कहीं से, मतलब किसी सिचुएशन से उन्होंने मूव ऑन किया था। अगर किसी पर्सन के साथ मूव ऑन किया था तो आपकी कुछ एनर्जीज ऐसी थी कि प्यार व्यार कुछ नहीं होता, सब फालतू बातें हैं, क्योंकि आपका relationship का जो पास्ट एक्सपीरियंस रहा वो अच्छा नहीं था। इस relationship की बात नहीं कर रही हूँ, इस relationship में आने से पहले आपका कुछ पास्ट एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था। आपने किसी चीज़ से तो मूव ऑन किया था, कहीं से भी मूव ऑन किया था, कहीं से शिफ्ट भी कर सकते हो। हो सकता है अपने कोई ऐसी सिचुएशन में आते आप जहाँ बहुत ही ख़राब था या जहाँ आपको मेंटल पीस नहीं था, वहाँ से आपने एक अच्छी जगह पे या ऐसी जगह पे जहाँ आपको एटलीस्ट मेंटल पीस मिले, ऐसी जगह पे सिचुएशन को आ, अपने आप को मूव मूव ऑन किया था वहाँ से, या फिर कोई पर्सन, कोई टॉक्सिक पर्सन आपकी लाइफ में अगर था, वहाँ से आपने उस रिश्ते से मूव ऑन किया था। तो कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन में थे कि एक चीज़ से निकल कर बाहर आए थे। एक गाना मुझे <laughs> याद आ गया, एक आपके मन में वो वाला गाना था, भुला देना मुझे है अलविदा तुझे, मुझे जीना है तेरे बिना। ये सिचुएशन था उस वक्त, मूव ऑन किया था आपने किसी रिश्ते से, ठीक है। और इस तरीके के सिचुएशन में आप आ गए थे कि यूनिवर्स पे ना सरेंडर कर दिया था कि भाई मुझे पता ही नहीं कि मेरी ज़िंदगी में अब प्यार है नहीं है, भगवान जाने है भी नहीं है, आगे क्या होगा मुझे नहीं मालूम, क्योंकि अब तक जो मिला अच्छा नहीं मिला, दिल थोड़ा सा अच्छा you know टूट गया, अच्छा सा फील नहीं हुआ, तो आगे तेरी मर्जी। कहते हैं ना, हम जब थक जाते हैं ना तो हम कहते हैं ईश्वर अब तू जहाँ ले जाएगा, सरेंडर हूँ मैं। वो सिचुएशन में आप आए और उस वक्त उस वक्त एक नया इंसान, एक नया रिश्ता आपकी ज़िंदगी में आया। कैसा रिश्ता आया? वैसा रिश्ता जिसकी तलाश हर एक इंसान को होती है। हर एक इंसान सोचता है ना कि रिश्ते तो बहुत हैं ज़िंदगी में, लेकिन एक ऐसा रिश्ता नहीं होता जो हमें इमोशनली फुलफिलमेंट वाली फीलिंग दे दे। मतलब उस इंसान से मिलने के बाद या उस रिश्ते में आने के बाद किसी और इंसान की, किसी और इमोशंस की चाह ही ना रहे, ऐसा रिश्ता आपकी ज़िंदगी में आया था। आपको लगा था कि मिल गया वो जो मुझे चाहिए था, जो फीलिंग आप एक रिश्ते में महसूस करना चाहते थे ना, आपको इस पर्सन के साथ जिसके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, इस पर्सन के साथ आपने वो फीलिंग महसूस की थी। वो जो कहते हैं ना कि वो कहते हैं ना अब कुछ नहीं चाहिए, बस यहाँ पर स्टॉप है मेरा, <laughs> ये है फाइनल डेस्टिनेशन। तो ये फाइनल डेस्टिनेशन वाला इंसान आपको मिला था, ये चीज़ आपके साथ हुई थी। देन क्या हुआ aapke relationship में, देख लेती हूँ मैं। हम्म, वाओ, ठीक है, एक कार्ड और निकालती हूँ। ठीक है, देखो क्या हुआ इस relationship में। शुरुआत में ना बहुत प्यार, द लवर्स का कार्ड है, बहुत प्यार, एक सोलमेट कनेक्शन, एक ऐसा कनेक्शन, मैंने बोला ना कि एक ऐसा कनेक्शन आपको मिला जो आपको अंदर से आपको आ, भर दिया, जिसने इमोशनली आपको सेटिस्फेक्शन दे दी, ऐसा रिश्ता। और ये मैंने क्या बोला था आपको कि ये जो रीडिंग हो रही है ना, ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, एक सोलमेट कनेक्शन, एक ट्विन फ्लेम कनेक्शन जिसको मैं बोल सकती हूँ। तो एक ऐसा ही कनेक्शन ये आपके लिए था, आपने ऐसा ही फील किया था। इस तरीके के कनेक्शन में आपने साथ में मिलकर काम किया कि चलो इस रिश्ते को हम आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि आप दोनों ने सेम फील किया एक दूसरे के लिए। धीरे धीरे इस रिश्ते को आप दोनों ने बढ़ाया और बहुत ज़्यादा मैं बोलूँगी कि जितना एक रिश्ता आपको कंप्लीटनेस दे सकता है उतना कंप्लीटनेस आपको इस रिश्ते ने दिया। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, आप इस रिश्ते में डूब गए, आप इस रिश्ते में डूब गए, पूरी तरीके से डूब गए। आपने अपनी सुध-बुध खो दी। क्वीन ऑफ कप्स, मतलब रिश्तों के आगे अपना हेल्थ छोड़ दिया, अपना अपने बारे में सोचना छोड़ दिया, अपना सेल्फ लव करना छोड़ दिया, इतना डूब गए इस रिश्ते में। मैं मानती हूँ कि रिश्ता बहुत ब्यूटीफुल था, लेकिन सब कुछ आपने इस रिश्ते में दे दिया, पूरी तरीके से इमोशनली इन्वॉल्व हो गए आप इस रिश्ते में। देन आगे क्या हुआ, मैं कुछ कार्ड्स निकालती हूँ। ओके, उसके बाद की कहानी सुनिए। उसके बाद धीरे धीरे जब आप इस रिश्ते में इमोशनली इन्वॉल्व होते गए तो उस पर्सन ने कहीं ना कहीं आपको डोमिनेट करना शुरू किया। कहीं ना कहीं इस पर्सन ने आपको डोमिनेट करना शुरू किया। और मैं ये नहीं बोलूँगी कि वो वो प्यार नहीं करता था या उसने आपको चीट कर दिया, नहीं, लेकिन क्या होता है ना कि जब हम अपने आप को किसी पर एकदम निर्भर कर देते हैं ना कि बस तू ही है जो है, सब कुछ मेरा तू ही है, तू मेरा देवता, तू ही मेरा सब कुछ, तो वो जो सामने वाला इंसान है ना कहीं ना कहीं थोड़ा सा डोमिनेट हो जाता है। उसको लगता है कि अब तो मेरा ही आ, चलने वाला है, और ईगो भी आ, ये पर्सन आपको शो करता था, ठीक है। तो अब जब इस तरीके का नेचर आपने इस पर्सन का देखा कि यार ये तो थोड़ा सा डोमिनेट करने लगा, ये तो मुझे ईगो दिखाने लगा, तो आप ना थोड़े से उदास हो गए। आपको ऐसा लगा कि यार नहीं चाहिए मुझे, ये नहीं है वो, या मुझे अ, प्यार व्यार चाहिए ही नहीं, प्यार व्यार बेकार चीज़ है, या मेरे इमोशंस की कदर नहीं की जा रही है। एक लोनलीनेस फील होने लगा। जहाँ पर आपने कंप्लीटनेस को फील किया था वहाँ पर आपने लोनलीनेस को फील करना स्टार्ट कर दिया था। ये आपके साथ, ये चीज़ें आपके साथ हुई हैं इस रिश्ते में। देन अब अभी की एनर्जी मैं चेक कर रही हूँ, करंट एनर्जीज आपकी क्या है अभी इस सिचुएशन, किस सिचुएशन में आप इस वक्त हो, ठीक है, ये मैं देख लेती हूँ। यूनिवर्स मुझे बताएं मेरे जो व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं उनकी करंट एनर्जीज क्या है। ठीक है, करंट एनर्जीज मुझे आपकी बहुत अच्छी दिख रही है। एक्चुअली, अ, इस वक्त आपको अंदर से ना फीलिंग आ रही है, मैं बोलूँगी, क्योंकि कहीं ना कहीं तो आपने एक रिजेक्शन महसूस किया है इस रिश्ते में, लेकिन अब आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ तो अच्छा होने वाला है मेरी ज़िंदगी में। और मैं बोलूँगी कि कुछ ना कुछ आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ जीत मुझे मिलेगी, क्योंकि इस रिश्ते में भले ही एक कोई भी रिश्ता ना स्मूथ नहीं चलता, ऐसा नहीं होता कि सब कुछ बढ़िया बढ़िया, कभी बहुत अच्छा चलता है, कभी थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग आ जाती है। तो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग आपकी ज़िंदगी में आई थी इस रिश्ते को लेकर, लेकिन इस वक्त आपको लग रहा है कि एंड में सब कुछ अच्छा होने वाला है। ये आपकी आ, मैं बोलूँगी कि आपको अंदर से ऐसा फील होता है कि सब कुछ अच्छा होगा, एक नए रिश्ते की शुरुआत होगी, दोबारा से ये रिश्ता फिर से ग्रो करेगा। इस तरीके की फीलिंग आपके अंदर आ, आ, आ रही है और इस तरीके की आपकी करंट सिचुएशन है। देख लेती हूँ अब मैं। यस यस, आप अपनी इंट्यूशन को फॉलो कर रहे हो इस वक्त, आप अपने इंट्यूशन को फॉलो कर रहे हो, बैलेंस में आ चुके हो, ऑलरेडी अपने ऊपर काम कर चुके हो, आ, और कहीं ना कहीं मैं बोलूँगी कि आपका इंट्यूशन आपको गाइड कर रहा है, प्रॉपर गाइड कर रहा है। अब मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग चेक करना चाहती हूँ कि आपके पार्टनर इस वक्त किस फीलिंग में है, ठीक है, और उनका नेक्स्ट एक्शन भी मैं देखूंगी कि नेक्स्ट एक्शन वो क्या लेने वाले हैं, आगे क्या होने वाला है aapke relationship में। तो आपके पार्टनर की फीलिंग देख लेती हूँ पहले मैं। फोर कार्ड्स, पूरी एनर्जीज बड़ी बहुत ज़्यादा एनर्जीज आ रही है, पूरे कार्ड्स गिर रहे हैं। ओके चलो आपके पार्टनर की करंट फीलिंग देखती हूँ। ओके ओके, Oh my God, beautiful cards. हम्म, देखो करंट फीलिंग में क्या है और नेक्स्ट एक्शन भी मैं निकाल लेती हूँ, फिर मैं साथ में ही आपको ना एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। ओके चलो देखो भाई, ऐसा है यहाँ पर इस वक्त इनकी जो हालत है ना <laughs> सही नहीं है। एक अंदर ही अंदर ना युद्ध छिड़ा हुआ है इनके दिल दिमाग में। इनको समझ नहीं आ रहा कि चीज़ें अब तो ख़राब हो गई, एटीट्यूड मैंने दिखा दिया था, ईगो मैंने दिखा दिया था, हो सकता है मैंने बड़े उससे बोल दिया हो कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मुझे तुम्हारे साथ अब ब्रेकअप करना है, मुझे तुम्हारे लिए अब कोई फीलिंग नहीं है, बहुत कुछ इन्होंने बोल दिया होगा आपको, लेकिन इस वक्त अंदर ही अंदर सोच रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, क्या करूं, कैसे ठीक करूं चीज़ों को, क्योंकि पता है चीज़ें तो ख़राब कर दी हैं, चीज़ें ख़राब कर दी हैं, तो अब तन्हा तन्हा है, तन्हा तन्हा <laughs> यही वाली फीलिंग है इनकी, बड़ी तन्हा फील कर रहे हैं ये। और इस वक्त शांति की तलाश में है, इनका मन अशांत है। जब अंदर अंतर्द्वंद चलता है ना दिल दिमाग में, जब अपना ही हमें समझ आता है कि मेरी वजह से ये सिचुएशन आ गई, मैंने ही अपने रिश्ते को, मतलब अपने पैरों पे मैंने कुल्हाड़ी मार ली, तो इंसान ना एक शांति की तलाश में जाता है, क्योंकि उसकी शांति भंग हो चुकी होती है, वो परेशान हो चुका होता है, उसकी रातों की नींद उड़ चुकी होती है। तो उस तलाश में है, इस सिचुएशन से मूव ऑन करना चाहते हैं, जो सिचुएशन इस वक्त उनकी ज़िंदगी में आ रही है, एफर्ट लगाना चाहते हैं एक्चुअली, और चाहते हैं एक नई शुरुआत, चाहते हैं कि ये जो सिचुएशन आपकी लाइफ में आई है इस वक्त, आपकी जो भी करंट में बोलूँ कि बहुत आ, कहते हैं ना, ऐसा लग रहा है उनको कि बस किसी तरह से वो आपके पास आ जाए और ये सिचुएशन ख़त्म हो जाए, बहुत हो गया, बहुत अलग हो गए, बहुत अलग हो गए, अब मुझे मिलना है, अब मुझे मिलना है, अब मुझे उस पर्सन के साथ यूनियन करना है। और देखो यूनियन का ही कार्ड आया है, two of cups, soulmate connection, union का कार्ड। और मैं एक चीज़ बताऊं, ये जो मार्च मंथ है ना, ये यूनियन का मंथ है, बहुत लोगों का यूनियन होने वाला है इस मंथ में। तो जो लोग मैनिफेस्ट कर रहे हैं ना बहुत टाइम से, बहुत टाइम से खुद पर काम कर रहे हैं, ये मंथ है रिजल्ट का, तो बहुत अच्छी एनर्जीज में आप रहना, और आप ऑलरेडी अच्छी एनर्जीज में हैं। उनकी एनर्जीज में ज़रूर मुझे कॉन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं इक्वल गिव एंड टेक चाहते हैं, क्योंकि उनको समझ में आ गया है कि जो रिश्ता ख़राब हुआ था, ये रिश्ता इसीलिए ख़राब हुआ था क्योंकि बहुत प्यार था, सब कुछ अच्छा था, लेकिन मैंने थोड़ा सा ईगो में मैंने दिखा दिया, डोमिनेट कर दिया उस पर्सन को। बेचारा मेरा पर्सन समझाता था, लेकिन मैं अपनी अकड़ में रहता था, क्योंकि मुझे तो ये था कि वो तो छोड़ने वाला नहीं है, और मैंने ही उस चीज़ को बढ़ा दिया। तो एक सिचुएशन आई और आप लोग अलग हो गए, या एक सिचुएशन आई कि आप दोनों के बीच ईगो की दीवार बड़ी होती गई और रिश्ता या तो टूट गया या तो पहले जैसा नहीं रहा। तो अब इक्वल गिव एंड टेक चाहते हैं। अब चाहते हैं कि जो वो जो आप उनको प्यार, इज्जत, ट्रस्ट जो भी देते थे ना, वो आपको वही लौटाएं। मतलब बहुत ज़्यादा प्यार करना चाहते हैं आपको। आपके बिना इस वक्त वो बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हैं, बहुत उदास हैं, बहुत अपने अंदर ही अपने अंदर ही सवाल कर रहे हैं, अपने अंदर ही जवाब ढूंढ रहे हैं और आपके साथ ये रीयूनियन करना चाहते हैं। तो अब मैं ये देखना चाहती हूँ कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, क्या रीयूनियन होगा। फिंगर क्रॉस्ड, क्योंकि मैं तो यही चाहती हूँ कि आप लोगों का रीयूनियन हो जाए, पॉजिटिव एनर्जीज मिले मुझे। पर देख लेते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं कि क्या आपका इस मंथ में, मैं देख लेती हूँ मार्च मंथ में रीयूनियन होगा, क्योंकि ये जो मंथ है मैंने बोला बहुत लोगों के रीयूनियन होने वाले हैं। तो देखते हैं इस मंथ में आपका रीयूनियन होगा या नहीं। ओ गॉड प्लीज़ I pray कि जो लोग सच्चे दिल से प्यार करते हैं, बहुत एफर्ट्स लगा रहे हैं, उन सबको मिला देना। Okay, hmm, yes, beautiful card, the star card, the temperance card. आप लोगों का रीयूनियन ज़रूर होगा। थोड़ा सा एफर्ट मैं बोलूँगी, थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि हाँ चीज़ें you know एकदम से समझ नहीं आएगा। जब ये पर्सन आपके पास आएगा ना, आपको एकदम से समझ नहीं आएगा, आपको लगेगा कि मैं क्या करूँ, फिर से आ गया ये, फिर से चीज़ें ठीक तो हो रही हैं, लेकिन डरना नहीं, या फिर आ, आप ईगो मत दिखाना, ये मैं आपको गाइडेंस दे रही हूँ, ठीक है। आप ईगो मत दिखाना। देखो एक नया नई चीज़ की शुरुआत ज़रूर होगी, एक नया रिश्ते की शुरुआत ज़रूर होगी, क्योंकि कार्ड्स बता रहे हैं और इस बार वो आपकी लाइफ में आएंगे और बहुत अच्छी एनर्जीज में आएंगे। रीयूनियन पक्का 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 है। और मैंने आपको बोला ना, ये जो मंथ है ना वो रीयूनियन का मंथ है, तो हैप्पी हो जाओ यार, खुश हो जाओ और भरोसा रखो। ये थी आपके रिश्ते की पूरी कहानी। अगर आपकी अभी तक की कहानी, प्रेजेंट तक की कहानी आपके साथ मैच किया तो फ्यूचर फिर आपके लिए ही है। All the very best and thank you so much for watching my video. Bye.